हलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है हम लोगों के चैनल में जिसका नाम है Best Notes Tutorials हम लोग अपने चैनल में आप सभी को preparation करवाते हैं और कोसिस करते हैं कि जो भी important questions आने वाले हैं examination में वो आप लोगों को बताए तो इसी क्रम में आज मैं आपके सामने लेके आई हूँ एक poetry जिसका नाम है Dover Beach इसको लिखा है English poet ने जिनका नाम है Matthew Arnold तो चलिए जानते हैं इसका background और वो questions जो बहुत ही important होने वाले हैं examination के संदर्भ को लेकर आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को एक information देना चाहती हूँ हम लोगों की channel में सभी courses को लेकर videos बनाए गए हैं और उनके PDF भी available हैं तो आप लोगों को अगर उसके जरूरत है तो नहीं संकोच हम लोगों को message कर सकते हैं और हम लोगों को email भी कर सकते हैं या फिर phone call भी कर सकते हैं जो numbers आपके सामने में provide कर रही हूँ उसको note down कर लीजिए और आपका जो भी problem है वो share कर सकते हैं ताकि हम लोग आगे बढ़ पाए और एक और information दे रही हूँ एक comment में मुझे पुछा गया था कि क्या मैं Romeo और Juliet को लेकर कोई video बना सकती हूँ तो मेरा जवाब है कि मैं उस पे already काम कर रही हूँ और notes बना के आप लोगों को share करके मैं explain भी करूँगी और इस बीच में अगर PDF पहले तयार हो जाता है तो मैं आप लोगों के साथ वो WhatsApp में भी share करूँगी तो आप लोग बताईए और क्या आप लोगों को जरुरत है तो चलिए आज के class में हम लोग आरके बढ़ते हैं जिसका नाम है Dover Beach Matthew Arnold इन्होंने लिखा है Dover Beach और Matthew Arnold एक English poet है उनका जो लिखने का language है वो English है और वो cultural critic भी रह चुके हैं cultural critic का मतलब यह होता है कि जो different cultures है जो हम लोगों की संस्कृती है उसको analyze करके कौन सा accurate है कौन सा नहीं है और उसके उपर जो भी write-ups हम लोग लिख रहे है वो appropriate है या नहीं है ऐसा नहीं कि England में कुछ और follow हो रहा है और जो लिख रहे हैं वो कुछ different लिख रहे है तो suppose England के बारे में कोई लिख रहा है तो उसके ही बारे में लिखना है ऐसा नहीं कि दो cultures को mix कर देंगे अगर कुछ इधर उधर होता है या फिर mistake होता है तो उनका काम है कि वो analyze करें वो एक inspector के रूप में भी काम कर चुके हैं इंस्पेक्टर ये police वाले inspector नहीं है लेकिन inspector of schools जो schools में inspection के दोरान जाते हैं officers वो भी रह चुके हैं और schools का inspection बहुत ही जरूरी है अगर हम लोग school का inspection नहीं करते हैं तो school का अप्ग्रेडेशन नहीं होगा उनका development नहीं होगा teachers जो मन में आया वो पढ़ाएंगे बच्चे लोग जैसा मन करे वैसा dress पहनेंगे जैसे मन करे वो school में आयेंगे तो inspectors बहुत ही जरूरी है schools के लिए और schools को चलाने के लिए management में भी इनका हाथ रहता है कि school को कैसे manage करे उसको grow करे उसके development के लिए जो भी inputs जरूरी है वो provide करे तो ये सब Matthew Arnold जो की English poet है उन्होंने किया Thomas Arnold के वो son थे यानि कि बेटे थे और वो थे headmaster of rugby school इसका pronunciation है rugby rugby school के headmaster थे Matthew Arnold के father Matthew Arnold का जनम हुआ था 24th December 1822 at Lailham, Middlesex, England तो इस जगा पे उनका जनम हुआ था जगा का नाम है Lailham, Middlesex, England Lailham, ओके प्लीज डोंट फगेट दिस उनका डेथ हुआ था 15 April 1888 at Liverpool, England ये तो बहुत ही easy है आपको याद करना क्योंकि ट्रिपल एट है इसमें तो Matthew Arnold का डेथ हुआ था 15th April 1888 चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोगों का Poetry जिस का नाम है Dover Beach Dover Beach एक जगा का नाम है ये एक जगा है ये एक टाउन है Kent, England में Kent, England ठीक है? Kent का नाम तो आपने सुनाई होगा तो Kent, England में Dover Beach है और इसी जगह पे Matthew Arnold ने honeymoon भी मनाया था वहाँ पे वो गये थे honeymoon मनाने के लिए इसके हिसाब से भी ये बहुत ही important जगह है और ये जगह बहुत ही खुबसूरत है अब ये खुबसूरती को किसके साथ रिलेट किया गया है ये हम लोग जानेंगे आज के क्लास में चलिए आगे बढ़ते हैं Dover Beach is a lyric poem by English poet Matthew Arnold ये हम लोगों ने discuss कर लिया It was first published in 1867 1867 में ये published हुआ था और किस में published हुआ था? क्योंकि एक-एक poetry तो publish नहीं होता Poetries का collection publish होता है और वो collection का नाम है New poems ठीक है? वो collection का नाम है New poems But Surviving notes indicate Its composition may have begun as early as 1849 1867 में तो ये publish हुआ लेकिन जिस तरीके के proofs मिलते हैं उसके हिसाब से 1849 में ही Dover Beach को लिखने का काम सुरू हो गया था और ये information हम लोगों को उनके जो room है वहाँ पे papers और जो भी diary में लिखा हुआ था ये Dover Beach के lines उससे पता चलता है ठीक है? the most likely date is 1851 तो 1849 को हलका सा लिखना उन्होंने सुरू किया उसके बाद में focus करके 1851 में उन्होंने लिखा Dover Beach फिर finally वो publish हुआ 1867 में कुछ दीन बाद हम लोग उसको execute करता है तो जब हम लोग execute करते है जब हम लोग practically start करते है तब ही से हम लोगों का date शुरू होता है वो काम का तो जब हम लोगों के mind में रहता है तब तो हम लोग उसको नहीं बोलेंगे कि हाँ इस दिन को ये mind में आया था वैसा ही case यहाँ पर भी है तो 1851 को आप लेके चलिए और उसका publication date, publication year 1867 को ध्यान में रखिए चलिए आगे और बढ़ते हैं एक बहुत जरूरी बात में बता दू आप लोगों को जब हम लोग बात करते हैं डोवर बीच की तो एक बहुत ही important चीज ध्यान में रखना है कि यह जो poet है Matthew Arnold वो बताते हैं कि कैसे इनसान से faith to God बखवान पे बिस्वास करना उठ किया है हम लोगों को डर है हम लोगों को एक dissatisfaction है हम लोगों को problems है उसको solve करने के लिसे हम लोग God पे believe करते हैं लेकिन selflessly कभी भी हम लोग God पे believe नहीं करते हैं उनका कहना है तो जो यह faith erode हो रहा है जो यह faith eb down हो रहा है जो faith eradicate हो रहा है हम लोगों के mind से उसके लिए ये Dover Beach लिखा गया है जो ये title है ये एक जगह का नाम है और let me read out then I'll explain the title locale, locale मतलब जहां पे वो घटना हुई है यानि कि Dover Beach में जो भी हुआ उसके बारे में हम लोग बात कर रहे हैं the title locale and subject of the poem's descriptive opening line is the shore of the English ferry port of Dover in Kent facing Calais ये प्रनांसेशन होगा Calais, ये रहेगा silent, okay Calais in France at the street of Dover, the narrowest part of the English Channel where Arnold honeymooned in 1851 तो ये जो Dover है, Dover एक street का नाम है, street मतलब narrow space और ये space जो है, वो है England और France के बीच, ठीक है, England और France के बीच में जो पतली सी जगह है उसको कहते हैं Dover Beach इसके वज़े से ये दोनों countries connected हैं और इसे जगह पे Matthew Arnold ने honeymoon मनाया था और ये concept जो है उनके दिमाग में आया था Dover Beach का poetry लिखने के लिए Many of the beaches in this part of England, मतलब Kent जिसके बारे में हम लोग बात कर रहे हैं Kent में Dover है और Dover के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं आपे जितने भी बांकी beaches हैं इंग्लेंड में Many of the beaches in this part of England are made up of small stones or pebbles rather than sand Sand जो है बालू उससे compare किया गया है यहाँ पे वो sand नहीं मिलते हैं इस beach पे वहाँ पे only pebbles मिलते हैं और जो भी सीख से जैसे कि यहाँ से जवार भाटा उटके आती है समुन्दर के बारे में बात हो रहे हैं जो poetry है वहाँ पे समुन्दर के बारे में बात होती है समुन्दर में जो tide होती है जवार भाटा उटती है उटने के बाद में जब यह किनारे पे आती है तो वो slow हो जाती है वही हाल हम लोगों का है हम लोगों का faith बहुत ज्यादा था पहले और आज की date में ये कम हो रहा है और जिस तरह से कम हो रहा है उसका जो तिब्रता था वो बहुत down हो चुका है उसका जो intensity था faith का, जो भगवान पे हम लोगों का faith था वो घट के नीचे आच चुका है और grating roar grating मतलब किसी चीज़ पे हम लोग जैसे कद्दुकस करना घिसते हैं उस roar को वो तो एक unpleasant ही roar होता है unpleasant sound है उससे हम लोगों को कोई सुकून नहीं मिलता जब कोई grate करे, मान लेज़े अद्रख grate हो रहा है चाय में डालने के लिए तो वो अच्छा sound तो नहीं generate करेगा उसके लिए हम लोगों को music सुनना पड़ेगा या फिर कोई music बजायना पड़ेगा या गाना सुनना पड़ेगा वो हम लोगों के कानों में एक सुखद sound होगा लेकिन ये grating roar unpleasant sound है तो ये क्यों हो रहा है ये जब clash कर रहा है ये pebbles के साथ stone के साथ जो की जमीन पे है लैंड में जो stone से उस पे जवार भाटा आके जब टकराती है तो जो sound निकालती है उसके बारे में हम लोग बात कर रहे हैं और यहां पे बात कर रहे हैं faith के साथ compare करके faith पहले हम लोगों का बहुत ज़्यादा था God पे अभी कम हो गया है और जैसे जैसे कम हो रहा है हम लोग unpleasantness में move कर रहे हैं हम लोगों को अच्छा नहीं लग रहा हम लोग खाने कमाते हैं खाते हैं कमाते हैं लेकिन एक faith और religion के उपर जो विश्वास सावोग बहुत ही कम हो गया है चलिए पहले poetry को पढ़ते हैं उसके बाद में हम लोग explanation की और पढ़ेंगे First Stanja, Dover Beach The sea is calm tonight The tide is full, the moon lies fair Upon the straits, on the French coast the light Gleams and is gone The cliffs of England stand Glimmering and vast Out in the tranquil bay जो समुत्र है वो बहुती शान थे उस रत जब poetry लिख रह थे उस वक्त The sea is very calm बहुती शान थे उसमें कोई हरकत नहीं है The tide is full जो जुआर भाटा है समुद्र में वो फुल है The moon lies fair जो moon है, जो चंद्रमा है वो फुल क्लेज में है उसमें फुल रोशनी है Upon the straits और इनकी lights जो है वो कहां पे आ रही है जो इस straight से Straight किसका नाम है नाम तो नहीं बोलूँगी ये एक narrow जगह है पतली सी जगह है और कहां पे है ये ये है England और France के बीचों बीच हलके सी जगह है जिसकी वजह से ये दोनों में एक boundary और border जिसा बन गया है और ये जो water body है उसको divide करती है ये straight Gleams and is gone जो ये moon की light है वो आती है और चली जाती है और जो tide है वो भी आती है वो चली जाती है The cliffs of England stand जो cliffs है जो पत्थरिला जगह है England में वहाँ पे tide आते हैं और चले जाते हैं और poet जो है वो stand करें वो खड़े है England में और वहाँ पे बेट के वो चटानों को देख रहे हैं Glimering and vast out in the tranquil bay Glimering means a faint light हलकी सी रोशनी चांद तो full form में है ठीक है लेकिन जब चांद की रोशनी धरती पे आती है तो वो हलकी हो जाती है तो वो हलकी जो रोनक है जिस जगह पे पड़ती है उस जगह में ग्लिमरिंग है उस जगह में हलकी सी रोशनी है वो जगह चमक रही है और जो जगह अंधेरे में है वो नहीं चमक रही है तो ये जो सीन है वो देख पा रहे हैं पोईट और उस जगह पे बहुत ही शान्ती है एकदम tranquill tranquility मतलब peacefulness और बे मतलब है खाड़ी ठीक है जहां से किलते हैं ओके कम तो दे विंडो स्वीट इस दी नाइट एर वो किसी का बुला रहे हैं वो किसी का बुला रहे हैं विंडो में विंडो जहां पे वो जिस रूम में वो खड़े हैं वहां से वो बुला रहे हैं और बोल रहे हैं कि नाइट एर जो रात की हवा है वो बहुत ह अच्छी है Dover Beach The sea is calm tonight The tide is full The moon lies fair Upon the streets On the French coast delight Gleams and is gone The cliffs of England stand Glimmering and vast Out in the tranquil bay Come to the window Sweet is the night air Only from the long line of spray Where the sea meets The moon-blanced land Listen, you hear the grating roar Of pebbles Which the waves draw back And fling At their return Up the high strand Begin and cease And then again begin With tremulous cadence Slow and bring The eternal note Of sadness in So friends Let's do the explanation In the first stanza The poem begins With a serene description Serene description means The speaker stood on the coast To enjoy the captivating beauty The beauty of the sea Here is the speaker The speaker is obviously Poet A mood of sensory awareness Is created as a landscape composed of the tranquil sea Moonlight and the sun And the strait Gives a picture That is constituted of Balance Stability And harmony Here is the important thing Here is the important thing How can we notice To notice As we see Poetry We have to learn Sensory awareness We need to learn Sensory awareness जुआर भाटा के बारे में बात करते हैं, जो की चट्टानों भी आके टकराती है, तो हम लोगों को sound वाले जो auditory senses है, वो active हो जाने चाहिए, और जो भी visualize हम लोगों को करना चाहिए, through poetry, वो organs, वो senses, वो aware हो जाते हैं, active हो जाते हैं, उसको describe करे हैं, यहां पे, यहां पे देखिए, tranquil sea, sun sea, moonlight, जो की चुपचाप अपना काम कर रही है, और narrow straight, जो हलका सा narrow जो जगह था, यह तीनों क्या represent करते हैं, balance, stability और harmony, ठीक है, यह तीनों में क्या-क्या है, balance है, sea में balance है, land और sea को लेके आगे बढ़ना, क्योंकि sea तब तक नहीं होगा, जब तक land नहीं होगा, land है तब ही sea है, moonlight, moonlight सिर्फ होने से उसकी रोशनी कहाँ पर जाएगी, अगर, first of all मैं explain कर दू, first वाला point एक बार फिर से, जब समुंद्र का जो लहर है, उसको टकराने का जगह नहीं मिलेगा, तो उसमें खुपशूरती कहाँ से आएगी, जो चांद की रोशनी है, वो जब तक जमीन पे न पड़े, और उसका सुंदरता बाहर न आए, तो उसका काम क्या है, वो भी useless हो जाता है, ठीक है, उसमें इतनी शमता है, कि दो कंट्री को पास ला सके, और दो कंट्री को मिलाने का जो जगह है, वो बन सके, तो straight, harmony, stability, balance के लिए रिप्रेजेंट करता है, same goes with moonlight and sea as well, तो यहाँ पे हम लोग क्या देखते हैं, जो भी nature में चीज़ें हैं, उसमें balance देखने को मिलता है, उसमें harmony है, क्योंकि बिना nature के साथ harmony किये हुए, हम लोग आगे नहीं बढ़ सकते, और हम लोग यह नहीं सोचना है कि, हम लोग human beings है, हम लोगों को किसी के जर्रत नहीं है, नहीं, human beings को हर चीज के जर्रत है, बागे चीजों से ज्यादे तो इनसानों को ही जर्रत पड़ती है, लेकिन जो nature में चीज़ें हैं, जैसे sea, moonlight, जगा, straight को land, हम लोग समझ सकते हैं, ठीक है, तो यह जो चीज़ें हैं, nature में, यह दूसरे चीजों के बीना अधूरे हैं, उसको poet बताते हैं, चलिए आगे बढ़ती है, the straight refers to the straight of Dover, between the English Channel and the North Sea, मैंने आपको अल्रेडी बता दिया, Dover एक जगह हैं, और यह जगह दो country को divide करती हैं, English Channel जो England का है, और North Sea जो के France के एरिया में पढ़ता है, the light that gleams and is gone is the literal sense, in the literal sense, brings into picture a light that is flickering on the French coast, तो वहाँ पे जो light है, ठीक है, जो light है, वो directly coast पे पढ़ती है, French coast, मतलब French country जो स्टार्ट होने से पहले जगह है, पानी का, वहाँ से हम लोग देख पाते हैं, light आ रही है पानी में और वो पाने की चमक की वज़े से, जो light की चमक की वज़े से पानी में हरकत है, उसको देख पा रहे हैं, उसके खुबसूरती चाहिर हो रही है, चलिए आके बढ़ते हैं, metaphorically मतलब symbolically, metaphorically का मतलब है, symbolically, ठीके किसको symbolize करते हैं, यह light, However, the light is regarded as the fluctuating faith in God and religion, देखिए, जो light पानी में पढ़ रही थी, वो light obviously हिलती है, जब पानी सांत भी हो तब भी वहाँ पे हरकत होती है, तो जो light है, वो already fainted है, हलकी सी है, और जब पानी में पढ़ती है, तो वो concrete हम लोगों कुछ चीज़े नहीं दिखाई देती, वो हिलती है, जिसकी वज़े से clear कुछ भी नहीं होता, और light तो already हलकी है, तो इसका fluctuating जो light है, वो क्या represent करता है, fluctuating faith in God and religion as well, modern इंसानों को God और religion के ओपर भरुसा नहीं है, वो सोचते हैं, जो वो करेंगे, उसी का result उन लोगों को मिलेगा, लेकिन कुछ percentage तो obviously भगवान के हाथ में होता है, जिसकी वज़े से हम लोग प्रे करते हैं, जिसकी वज़े से हम लोग उन पे विस्वास करते हैं, और डरते भी हैं कि बुरे काम न करें, लेकिन अगर ये faith हम लोग न किसी से डरेंगे, न कुछ करेंगे, इसलिए जो light है, वो उस पो रिप्रेजन करते हैं, लेकिन, point आगे बढ़ते हैं, और कहते हैं कि जो God है, जो भगवान है, वो इनसानों के भरों से नहीं चलते, इनसान रहे, न रहे, भगवान रहेंगे, और भगवान को इनसानों की faith extremely ज़रूरी नहीं है, अगर हम लोग भगवान पे विस्वास करना छोड़ देंगे, तो इसका मतलब ये थोड़ी नहीं कि भगवान एकदम बोरा बिस्तियर ले जिसका है, एक भी इनसान का है, वो भी matter करता है, और वो cannot be destroyed, उसको हम लोग ध्वंक्स या नस्ट नहीं कर सकते, ठीक है, यहाँ पे एक word है, weighty, rallentando, इसका मतलब है, weighty का मतलब है, serious, बहुत ही important, जो अब हम लोग को कोई important बात करनी है, तो हम लोग बोल सकते है, weighty discussion, ठीक ह और rallentando, यह एक Italian term है, जिसका मतलब है, decrease होना, slow होना, ठीक है, तो slow क्या हो रहा है, यहाँ पे, slow हो रहा है, भगवान के उपर, विश्वास, ओके, moonlight creates a sense of melancholy, melancholy मतलब, दुखी, sad, sad atmosphere create करता है, moonlight, क्योंकि, जब moonlight होता है, तो obviously, लोग कोई सोर सराबा, करनी के mood में नहीं होते, वो कुछ parties वगेरा को छोड़ दिजिए, उसको side किजिए, हम लोग यह जो general discussion है, उसके बारे में बात करते हैं, रात कोई इनसान का काम में सोना, और वो parties exceptions है, और exceptions can never be examples, ठीक है, तो जब moonlight होता है, तो हम लोग calm feel करते हैं, उसमें कोई नहीं होता, और sadness को represent करता है, meditation, शांती में ही हम लोग meditation कर सकते हैं, हला गुला चिला में नहीं, और despair, वहाँ पे कुछ नहीं है, कोई नहीं है, इसलिए, इस situation को हम लोग को महसूस करना है, the natural scene is amalgamated, amalgamated मदलब एक जगह पे लाना, किसी चीज़ को एक जगह पे लाना, this is called amalgamation, ठीक है, with a sense of spiritual security established by the words calm, full, fair and tranquil, tranquil मदलब शांती, peace, okay, तो peaceful जो situation create किया है, जो fair, fair मतलब ना किसी को injustice हो, और ना किसी को ज़्यादा benefit मिले, उन्होंने जो किया है, वैसा है, उनको मिलना चाहिए, तो fairity के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं, full, full मतलब ना आधा, ना कम, ठीक है, जो जैसा करता है, वो ऐसा भरता है, बस, आज हो या कल हो, उसका fulfillment तो होना है, इसलिए spiritual security, भगवान पे विश्वास रखना है, कि हम लोग जो करते हैं, वो सही करना है, नहीं तो वहाँ पे भगवान है, जिसके वज़े से हम लोगों को punishment मिल सकता है, तो यह सब words जो हैं, वो हम लोगों को peaceful, एक environment का एहसास दिलाता है, The cliffs of England, composed of an eroding limestone chalk, makes it look bright and huge, यहाँ पे जो England में cliffs हैं, जो rocks हैं, जहाँ पे आके sea water strike करता है, वो composed of an eroding limestone, limestone बहुती soft stone है, limestone को हम लोग जल्दी से तोड़ सकते हैं, ठीक है, तो जिस तरह से, जिस जल्दी से यह तूटता है, chalk जो को हम लोग लिखते हैं, blackboard में, ठीक है, chalk, limestone, यह stone के ही category, लेकिन वो stone hard नहीं होता, तो यह जो hard नहीं होता, उसको compare किया गया है, faith से भी, जिस तरह से faith घड़ता ज जा रहा है, वैसे ही, limestone में, जो cliff में limestone है, उसी की तरह हम लोगों का faith भी घड़ रहा है, भगवान को हम लोग विश्वास नहीं करते हैं, भगवान पे faith नहीं है, जिसकी वजह से, एक firmness नहीं आपाता, इंसान जो भी करता है, उसमें, the concept of eroding further, the theme of the weakening of faith of human beings, देखिए, weakening of faith of human beings, जिस तरह से limestone software होता है, sturdy faith भी नहीं होता, इंसान का, ठीक है, थोड़े दिर के लिए believe करते हैं, फिर थोड़े दिर के बाद में वो दूसरे कामों में लग जाते हैं, और सोचते हैं कि हम लोग जो करेंगे, उसका कोई plus minus नहीं ह हो रहा, the speaker calls his companion to join him in experiencing the delight that nature is, नेचर को experience करने के लिए वो अपने partner को बिलाते हैं, जो भी करता है, जो भी वहाँ पे सुन्दर चीज दिखता है, वो अपने friends को, relatives को, या फिर जो भी अपने साथ पे companion है, जो गया है, company देने के लिए उसको बिलाते हैं, जो गया है, company देने के participate as Arnold six companionship, now obviously, यहाँ पे जो call किया जा रहा है, वो readers को, ठीक है, तो speaker या फिर poet का companion है, readers, वो readers को बिलाते हैं, कहाँ पे उनके साथ participate करने के लिए, क्योंकि poet को एक companion, एक दोस्त की जर्रत है, किसमें भगवान के उपर faith करने के लिए, ठीक है, the poet could anticipate the shift in human ideology from the Christian tradition to the impersonal world of Darwin and other scientists, अभी देखिये, यहाँ पे क्या बोल रहा है, the poet सूच पा रहे हैं, वो पहले से ही assume कर पा रहे हैं, कि क्या होने वाला है, अभी क्या होने वाला है, human का ideology जो है, वो shift हो रहा है, कहां पे shift हो रहा है, Christian tradition से, जो Christianity है, वहां पे जो भी Bible में कहा गया है, उसको believe करने के जगह, वो क्या करते हैं, Darwin और other scientists के theory को believe करते हैं, जो की practical based है, इनसान का उत्पति के से हुआ, उसका development के से हुआ, उसने क्या किया ता पहले, जिसकी वज़े से उसका situation आज ऐसा है, यह सब, ठीक है, और हम लोग believe नहीं करते हैं, आजकल जो भी theories में लिखा हुआ रहता है, या फिर Bible में, या कोई भी religious grant में लिखा रहता है, हम लोगों का कहना है कि हम लोग जो भी करें उसका कोई calculation नहीं होता है, जो कि बिलकुल गलत है, ठीक है, भगवान ने हम लोगों को बनाया, और हम लोगों को उनको believe करना है, यह बात बताते हैं, poet, a beautiful image is evoked as the beach, drenched with water drops and blanched with the bright moonlight makes the sand look white, अभी दिखिया, blanched का मतलब होता है, bleach करना, जब हम लोग पारलर में beach करते हैं, तो सब white हो जाता है, तो उसी को यहाँ पर refer किया गया है, जो moonlight है, वो bright है, और सफेद है, next, drenched, drenched मतलब totally wet होना, totally भीग जाना, तो जो जगह के बारे में हम लोग बात करें, वो totally भीगा हुआ है, और उसके उपर, जो moon की light है, वो पड़ रही है, जिसकी वज़े से वो area जहाँ पर कि moonlight जा रही है, वो सफेद हो गया है, और ये सफेद, जो है white है, वो symbolize करता है peace, ठीक है? यहाँ पर दो चीजे, दो चीजों को बताया गया है, वो है, एक तो शान्त वातावरन और दूसरा, जो आवाजे समुद्र से आ रही है, समुद्र से कौन सी आवाजे आ रही है, जो आरभाटा की, जो की cliff में आके, जो की rocky bank में आके टकरा रही है, ठीक है? तो वो शान्त वातावरन के साथ सत हम लोगों को ये अशान्त भी कर रही है, जारिंग मतलब conflictful, ठीक है? conflictful मतलब दो चीजों को contrastly देखना या करना, तो यहां पर contrast चीजे क्या है, एक सान्त वातावरन और एक आवाज करती हुई, c, यानि समुद्र, it produces a depressing, tragic and undulating appeal, undulating, undulating मतलब ये इस प्रकार का जो चीजे है, इस प्रकार से क्या आती है, जो आरभाटा, या फिर पानी, समुद्र का, normal जो वाटर है, वो ऐसे आती है, उसको कहते हैं undulating, ठीक है? it produces a depressing, मतलब, जो request हो रहा है, ठीक है, it produces a depressing, tragic and undulating appeal, appeal हो रहा है, वो waves से कि भगवान के उपर विश्वास करो, okay, the continuous and endless movement of the waves bring in the deep sense of melancholy, and eternal note of sadness in human life, क्योंकि human को करते रहना है, काम करते रहना है, करते रहना है, लेकिन उसको result के बारे में नहीं सोचना है, उसके लिए भगवान है, अगर हम लोग सोचेंगे, आज मैंने गलत किया, आज ही इसका result आ जाना, यह तो वैसा नहीं होता, उसके लिए wait करना पड़ता है और वही जो movement है, water का, उसको हम लोग अपने life में भी relate कर सकते हैं, जब ups है, down से, life में, वो होते रहेगा, लेकिन हम लोग उको faith रखना है God पे, तो चलिए अब analysis के ऊपर हम लोग ध्यान देते हैं, Arnold begins Dover beach by giving a description of the setting in the, in which it is taking place, यहां पे, Dover जगह पे हम लोग है, ठीक है, पोईट जहां है, वहां के बारे में हम लोग बात करने हैं, तो इसी जगह को Arnold theme बना लिये हैं, It is clear from the title, although never explicitly stated in the poem, that the beach is question, beach in question is Dover on the coast of England, जो Dover के बारे में हम लोग बात करें, वो coast है, England का, The sea is said to be calm, there is a beach on the water, at full tide, full tide में यह Dover beach के बारे में बताया गया है, जिसमें जो जगह बात है, वो full है, एकदम high tide पे है, ठीक है, The moon lies fair, lovely, upon the streets, a street is a narrow passage of the water, such as the English channel, onto which Dover beach aborts, Aborts का मतलब है, touch करना और touch करके एक border जैसा बनाना, ठीक है, तो यहां पे straight, किस-किस को connect करता है, France और England को, Although useful to imagine the speaker in a particular place, the setting is not as important as what is represents, what it represents, यहां पे देखिए, यह जो place है, जो है Dover, यह बहुत ही important नहीं है, लेकिन जो represent करता है, यह Dover, जो जगह में जो भी चीज़े हैं, जैसे sea है, जैसे rock है, उसके बाद में, हम लोगों को दिखा गया moonlight है, यह तीनों चीज़ important है, Dover, जगह important नहीं है, लेकिन जो चीज़े वहां पे represent कर रही है, different चीज़ों को, different situation को, वह important है, ठीक है, यहां पे तो वह honeymoon मनाने गए थे, और इसलिए गए गए थे, क्योंकि वह जगह अच्छी थी, लेकिन वहां पे जो चीज़े थी, वह different चीज़ों को signify करती है, जिसके वज़े से, Dover important हो गया है, इसलिए इसका title भी Dover बीच रखा गया है, otherwise, इसके सिवा इसका कोई importance नहीं है, The speaker is able to see across the channel to the French side of the water, English channel, यानि कि England में बेट कर भी वो France में देख सकते हैं कि क्या हो रहा है, और वहां के water bodies कैसी है, वहां पे कैसे lights जा रही है, वहां पे क्या हो रहा है, वो देख पा रहे है, मतलब एक country में रहे के दूसरे country के हरकतों को वो जान पा रहे है, The lights on the far coast are visibly gleaming and then they disappear and the cliffs of England are standing by themselves, vast, glimmering in the way, जब तक light थी तब तक visible था, जब light चली गई तो यह disappear हो गई, ठीक है, इसका मतलब है, जो भगवान पे faith है, वो time being के लिए था, इंसान का, उसके बाद में अकेला पढ़ गया, इंसान और भगवान के बारे में उसका कोई faith नहीं रहा, जो English people है, जो Englishman है, उनका faith down हो रहा है, और यह इसलिए हो रहा है क्योंकि इंडिस्ट्रियल रेवलिशन के बाद में, English people modernize हो गए थे, modernize इसलिए नहीं कि उन लोगों ने सब कुछ सीख लिया था, ऐसा नहीं है, बट पैसा मिल गया था उनको, और उस पैसों से जो वो चाहते थे, वो खरीच सकते थे, लेकि उनके अंदर जो faith था, वो खट रहा था, No one around him seems to see the enormity of what is happening, the night is quiet, बाहर क्या हो रहा है, ये किसी को समझने का जरुत ही नहीं है, वहाँ पे हम लोग देख पा रहे हैं, कि जो पहले वाला culture था, वो नहीं है, पहले लोग डर के रहते थे, वो डर नहीं है अबी, randomly, खुले आम, गलत चीज़े हो रही है, और ये हो रहा है, भगवान की और हम लोग के जो बिस्वास है, वो totally hurt रहा है, इसकी वज़ा से, थोड़ा सा भी डर होता तो हम लोग ये गलत काम नहीं करते, there is a calm, the speaker refers to as tranquil, वहाँ पे कामने से, जिसको हम लोग रात में ही महसूस कर सकते हैं, वो भी moonlight और high tide के presence में, now the speaker turns to another person that is in the scene with him, scene, मतलब जो nature है उनके साथ उसके बारे में बात करें, and asks that this unnamed person comes to the window and breath in the sweet night air, यहाँ पे जो unknown person है, वो है हम लोग, readers, ठीक है, और वो बताते हैं कि sweet night air को experience करना है, और यह उन लोगों के लिए a call है, जो कि England में particularly recite करते हैं, ठीक है, उनको आके बोलते हैं कि आओ, experience करो nature का, believe करो God में, the second half of this stanza is spent on describing the sound of the water that the speaker is weaving, यहाँ पे sound जो है, वो बार-बार repeat हो रही है, इसका मतलब है repeatedly, request, अपील हो रहा है कि आप लोग God पे believe करो, भगवान की आवाज सुनो और उनके लक्षे कदम पे चलो, the speaker draws the companion's attention to the sound that the water makes as it rushes in above the pebbles on the shore, जो पानी, जो water waves के थुरू आ रही थी, एज पे, यानि कि bank पे, वहाँ पे pebbles में टकरा रही है और बहुत शोर कर रही है, वहाँ पे sand होने से उतना सोर नहीं करता, लेकिन sand नहीं है, वहाँ पे सिर्फ पत्रीला जगह है, जिसके वज़े से बहुत ज़्यादा आवाज हो रही है, they roll over one another, creating the gritting roar, अब जो पत्थर है, पत्थर के उपर पत्थर जब फेकते हैं, पानी के थूँ, तो क्या होगा, वहाँ पे आवाज आएगी, और ये आवाज melodious नहीं है, वो आवाज है, unpleasant, ठीक है, ये एक roar है, unpleasant आवाज है, जिसमें कि कोई अच्छे चीजें नहीं सुनाई देती, ये तो regular काम है, सी का, ठीक है, तो यह regular काम है, poet का बोलना, लेकिन उसको आत्मसाथ करना, वो हम लोगों का काम है, हम लोग जो बोल रहे हैं, poet उसको receive करना है, या फिर उसको ignore करना है, ठीक है, the slow, sorry, the slow cadence of this movement and its eternal reputation seem sad to the narrator, जाओ, यहाँ पर cadence है, cadence मतलब decline होना, घटना, sink होना, ठीक है, यहाँ पर क्या sink हो रहा है, movement, जो समुद्र वापस जाती है, तब slow motion में जाती है, वो repeat करते हुए जाती है, उसके बारे में नरेटर बात करें है, यहाँ पर obviously, जब जाती है, sea waves तो कुछ लेके नहीं जाती, वो bank में छोड़ जाती है, वैसे वो appeal, जो request है, public के लिए वो छोड़ के जाती है, especially यह public भी नहीं, यह English men लोग हैं, ठीक है, क्योंकि English men का faith घट गया है, Indians का नहीं घटा है, वो तो पुझा पाट करते हैं, उसके बाद में मंदिर जाते हैं, उसके बाद में अपना culture फालो करते हैं, तो इन में faith कम नहीं हुआ, वो कुछ भी कर ले, लेकिन यह सब follow करेंगे ही, जबकि English जो लोग है, उन लोगों में faith कम हो रहा है, जिसकी वज़े से यह एक appeal है, और यह appeal, वो लोगों को करते हैं, उसके बाद में आगे बढ़ते हैं, चलिए friends, आज के लिए, मैं first stanza ही कराऊंगे, क्योंकि वीडियो लंबा हो रहा है, और second stanza के लिए आप लोग त्यार रहेगा मेरे next वीडियो में, तब तक के लिए मैं रोशनी शाह को इजाज़त दीजिए, हम में लेंगे अगले वीडियो में, Thank you everyone, Dove of Witch part 2, उसके लिए ready रहे, री में जती थे ज आर्ब में लाँ सतन है,